हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तो आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ मुझ के छाले ठीक करने की घरेलू उपाई मुझ के छालो का बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है चाले होते ही लोग हमें राइदेने लगते हें कि गड़न म Ho क्खालो ठीक हो जाओ के पान खालो चाले ठीक हो जाएंगे कोई कुछ कहता है तो कोई कुछ लेकिन आपके चछाले हैं कि ठीक alike होते तो आप उनकी बाते नहीं सुने उन्हें इग्नोर करतेजिए आज मैं आपको बताती हूं रात को सुने से पहले या सुबह को उठते ही देशी घी को मुझ में चारो दिशाओं में लगा ले और जुबां को निकाल कर मुझ को खोल कर जमीन की तरफ लटका दे और मुझ स चाले ठीक हो जाएंगे तर्बूज के छिलके जलाकर उस राख को अपने चालो पर स्प्रेट कर ले यानि बूरक ले ये चाले का अच्छोग इलाज मना चाता है अगर आप जल्दी में है और चलते चलते ही चाले ठीक करना चाते हैं तो कबाब चीनी और मिशी को मुख में डाल कर धीरे धीरे चुसते रहें ऐसा करने से चालो में आराम मिलता है सफेद कथा 3 ग्राम इलाईची की दाने 3 ग्राम सीतल चीनी 3 ग्राम तूतिया नीला थोथा की भश्म 1 ग्राम इन सब को एक साथ ग्राइंड करके या पीस कर एक बहुत पतले छेदो वाले कपड़े से चान कर चुर्ण को अपने चालो में बुरक ले या स्प्रेट कर ले तो कितने भी पुराने चाले क्यों ना हो ठीक हो जाते हैं और हां चमेली के पत्तों को चबाने से भी मूव के चाले खत्म हो जाते हैं उमिद करते हूं दोस्ता कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप परीशानी का हर नहीं अपनी बोक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ पोप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रब्लम हमारी सॉलिक्षन के सात मैं आऊंगी रोजान नहो घरेली उपचारों के साथ जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें, हैल्दी रहें, खुश रहें, थैंक यू